नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel TET pass all पर। हाँ, कौन?
हाँ सर, मैं गोविंद बोल रहा हूँ इटावा से। अभी आपने एक फेसबुक पे वो पोस्ट किया है ना, आपने नंबर दिया है।
हम्म।
तो उसी सिलसिले में मैं बात करना चाहता हूँ ये अड़सठ सौ को लेकर।
हम्म, बताइए।
हाँ बताइए सर, क्या आप कंक्लूजन हो सकता है?
हम्म, आप उनहत्तर हजार भर्ती में थे?
बिल्कुल हाँ, तू था था भैया।
अच्छा अच्छा। तो हम्म, कितना क- आपका था?
अरे यार मेरा तो बहुत पास से रुक गया हूँ, छियासठ दशमलव फोर थ्री था मेरा।
अच्छा अच्छा, आपको एक जानकारी है कि ये भर्ती उनहत्तर हजार किन पदों पर हुई थी, कहाँ से ये पद आए थे?
अरे वो हाँ, शिक्षा मित्र जब वो ऐसे हुए थे।
हम्म।
हाँ हाँ।
तो आपको जानकारी है कि जो है शिक्षा मित्र समायोजन हुआ था और वो रद्द हुआ और उन्हीं पदों पर जो है
हाँ हाँ, ये क्रिएट किए गए थे।
कोर्ट, हाँ, कोर्ट ने कहा था दो मौके दिए जाएँ, तो ये दो भर्ती किए गए।
हाँ हाँ।
तो वो जो जजमेंट था जिसके बिहाफ ये भर्ती आई थी, अभी वो जजमेंट अधूरा है, अभी वो जजमेंट पूरा किया जा रहा है, इस वजह से ये सारे विवाद हो रहे हैं।
हाँ। हाँ, अच्छा।
मैटर जो है वो ये है कि जितने लोग हैं उनहत्तर हजार भर्ती में शामिल, उन सभी लोगों को नियुक्ति दी जाएगी।
हाँ। अच्छा।
आप जजमेंट जब पढ़ेंगे उनहत्तर हजार का जो अभी आया है कल, अड़सठ हजार अड़सठ सौ वाला, उसमें क्या कहा गया है कि जो लोग अंदर हैं उनको छेड़ा ना जाए।
हाँ हाँ। हाँ जी।
तो ये क्या कह रहा है कि भाई वो भले गड़बड़ हैं फिर भी उनको छेड़ा ना जाए, ये क्या मतलब निकलता है? भाई जो गलत है तो उसको बाहर करो, जो बाहर रह गया है गलती से उसको अंदर करो, होना तो ये चाहिए ना।
सही बात है।
नियम तो यही होना चाहिए। तो ये कौन सा लॉजिक है कि जो है जो अंदर है उसको छेड़ा ना जाए और अगर मेरिट में फिर से पूरी लिस्ट तैयार की जाती है तो जो बाहर हो रहे हैं उनके लिए व्यवस्था बनाई जाए, ये लॉजिक है इसके पीछे कुछ समझ में आ रहा है आपको?
हाँ जी। कुछ नहीं है, यानी कि जो और तो जो अंदर आने चाहिए उनका उनको कुछ नहीं मिलेगा।
तो इस बात को समझ पा रहे हैं कि नहीं, कोर्ट क्या कह रही है?
हाँ बताइए साहब आप।
<laughs> पहली बात तो ये जानिए कि कोर्ट में बैठा व्यक्ति जो जज है वो एक सरकारी नौकर है,
हाँ। बिल्कुल।
वो सरकार से वेतन लेता है।
बिल्कुल।
और नौकर किसकी बात मानता है?
ऑब्वियस सी बात है, सरकार की मान मानेगा मानेगा।
अपने मालिक की।
हाँ।
आप भी कल जो है गवर्नमेंट जॉब पा जाएँगे, आपके दिमाग में चाहे जितना कुछ आ रहा हो, लेकिन आप अपने दिमाग से नहीं चल सकते।
हाँ।
आप चूंकि नौकरी कर रहे होंगे इसलिए जो आपका मालिक कह रहा होगा वो आपको करना पड़ेगा, है ना?
नहीं। हाँ हाँ हाँ।
तो वही चीज़ है कि जो 2017 में जजमेंट आया था, वो जब मैटर चल रहा था, तो उस वक्त कोर्ट को बताया गया कि समायोजन को रद्द न किया जाए, हमारे पास सवा चार लाख पद और हैं।
हाँ। सही बात है।
ये उस समय की कहानी है जब ये मैटर चल रहा था।
हाँ हाँ।
तो उस समय अखिलेश सरकार थी, उन्होंने कहा था कि हमारे पास पद और हैं, हम अन्य कैंडिडेट जो बीएड, बीटीसी वगैरह हैं, उनको हम उधर कर लेंगे, आप शिक्षा मित्रों को डिस्टर्ब न कीजिए।
सही बात है।
तो जो कोर्ट में कहा गया था कि हमारे पास चार लाख से ज़्यादा पद हैं, उन पदों पर अभी तक तो भर्ती हुई नहीं।
नहीं हुई, नहीं हुई।
हाँ, तो सारी पटकथा वहां से तैयार की गई है, सारी भूमिका वहां से तैयार की गई। अब गवर्नमेंट आगे बढ़ रही है उस तरफ कि वो जो सारे पद हैं वो भी भरने हैं। तो गौर ये जो मैटर उनहत्तर हज़ार भर्ती था, इसमें गवर्नमेंट को टीचरों की ज़रूरत थी, यानी पहले एक तरह से नौकरों की ज़रूरत थी।
अच्छा।
अब उसमें उनको पचास हज़ार नौकर मिल गए, साठ हज़ार मिल गए, पैंसठ हज़ार मिल गए, जितने भी मिल गए उनका काम चलने लगा।
हाँ। हाँ।
अब जो विवाद चल रहा है उसको साइड में करके जो विभाग है, गवर्नमेंट जो है, वो अपना दूसरी तरफ काम आगे बढ़ा रही है। लड़के अपना उलझते रहें, लड़ते रहें, उससे उन्हें फ़र्क नहीं पड़ता है।
हाँ हाँ।
उनको जो करना है वो अपना कर रहे हैं। अब आप बताइए कि कोई भर्ती निकालती है गवर्नमेंट, उसमें राम को नौकरी मिले, श्याम को मिले, मोहन को मिले, सीता को मिले, गीता को मिले, अगर उन्हें एक लोग को रखना है तो किसी को भी ले लेंगे, उनको तो फर्क पड़ता नहीं है कि मोहन आया कि सोहन आया, सीता आई कि गीता आई, है ना?
सही बात है।
तो एग्जैक्टली चाहे जो अंदर आ गया उनको तो पढ़वाना था स्कूलों में टीचर से, तो वो अपना काम करा रहे हैं।
हाँ हाँ।
बाहर जो है उनको उससे फर्क नहीं पड़ता कि कौन अंदर आया कौन बाहर गया। फर्क उसे जरूर पड़ता है जो अंदर है और बाहर है। जो अंदर है उसकी लाइफ सेटल हो गई, जो बाहर है वो डिस्टर्ब है, परेशान है।
सही बात।
तो खैर ये सब चीज़ें ट्रांजिशन पीरियड वाली हैं। गवर्नमेंट अब बढ़ रही है, जो उनकी प्लानिंग है उसी के आधार पर उन्होंने जजमेंट करवाया है।
हाँ। हाँ।
ये सारी चीज़ें जो जजमेंट में लिखी हैं, मैटर को देख करके फाइनल डिसीजन पर पहुंचा कोर्ट, लेकिन जब फाइनल डिसीजन लिखना होता है तो फिर गवर्नमेंट के साथ बैठ करके डिसाइड होता है कि क्या जजमेंट कैसे किया जाए, ये चीज़ करना है।
अच्छा। हाँ। हाँ।
फिर गवर्नमेंट बताती है भाई आप ये चीज़ भी उसमें जोड़ दीजिए या ये चीज़ें अभी उसमें मत लिखिए, फिर उस आधार पर जजमेंट हो जाता है।
अच्छा।
तो जो 2017 का जजमेंट था उसमें कहा गया था कि शिक्षा मित्र को दो मौके दिए जाएं। गवर्नमेंट ने अब तक शिक्षा मित्रों को चार मौके दे दिए। अब तक 2017 से 2023 तक चार बार टेट, यूपी टेट हो चुका है।
हाँ। सही बात है।
तो यानी कि कोर्ट ने कहा था दो मौके दीजिए और गवर्नमेंट ने अब तक उन्हें चार मौके दे दिए टेट पास करने के।
हाँ।
इसी दौरान आठ बार सी टेट भी हो चुका है।
हाँ हाँ हाँ।
तो शिक्षा मित्रों को भी पर्याप्त मौका मिल चुका है टेट सी टेट पास करने का।
हाँ।
तो जो उसमें टेट सी टेट पास हैं शिक्षा मित्र, जैसे उत्तराखंड में समायोजन किया गया, उनको नियुक्ति दी गई, ऐसे ही यूपी में भी होने जा रहा है उनका। इसके अलावा जो भी बीएड, बीटीसी, डीएलएड वाले हैं,
हाँ।
इनको भी चरणबद्ध तरीके से वर्षवार नियुक्ति देने जा रहे हैं।
हाँ।
तो अ, जितने भी 69,000 में जो लोग थे या 2018 टेट पास वाले थे।
हाँ।
भाई बीएड वालों को 2011 के बाद 2018 में टेट का मौका मिला है।
हाँ, हाँ।
तो जितने भी पुराने लोग हैं, जो किसी न किसी भर्ती में आवेदन कर चुके हैं पहले तो उन सबको चरणबद्ध नियुक्ति देने जा रहे हैं और करीब-करीब 6 लाख के आस-पास पद भरने की तैयारी है और आपने सुना होगा राष्ट्रीय शिक्षा नीति के बारे में।
हाँ। हाँ। क्या बताइए?
आपने सुना, पढ़ा या नहीं अभी तक?
मैंने सुना है, हाँ बताइए हाँ बताइए।
मतलब आप जो है शिक्षक बनना चाह रहे हैं और आप कह रहे हैं मैंने सुना है हर
भाई मैंने न न्यू एजुकेशन जो पॉलिसी है ना, पढ़ी है भैया, बताइए आप।
हुँ।
उसमें जो हाँ, उसमें जो जो सैलरी मिलेगी ना वो नए टीचर को, वो कम है एज़ कंपेयर टू जो अभी है।
हुँ। आप सैलरी पे कहाँ चले गए? सैलरी की बात हो रही थी, अभी तो दूसरी बात हो रही थी ना।
हाँ, और हाँ, बताइए और?
नहीं सैलरी में सैलरी में क्या डिफरेंस मिला आपको राष्ट्रीय शिक्षा नीति में?
दो दो अ, नहीं इस सैलरी जो अभी चल रही है वो कम अ, अब वो प्राइमरी वालों की 15,000 के अराउंड हो जाएगी।
अच्छा, अच्छा। हुँ, कौन से पेज पे लिखा है कौन से पेज पे लिखा है?
हाँ, और वो और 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 वो और वो भी बता रहे कॉन्ट्रैक्ट बेस पे रहेंगे शुरू के 3-4 साल तक तो।
नहीं, नहीं, आप पेज नंबर पेज नंबर बताइए।
देखो सुनिए, मेरी बात सुनिए भाई भाई सुनिए, सुनिए, मैं यार पूरा ओवरऑल उसको मतलब तो रीड नहीं किया हूँ क्योंकि मेरे पास और भी ज़्यादा काम रहते हैं।
आप पूरा मत पढ़िए, आप सिर्फ़ पेज नंबर बताइए हमें, एक पेज कोई बताइए जिस पर आपने जो चीज़ पढ़ा है, कोई भी चीज़, एक भी पॉइंट।
आप हाँ। देखो, मैंने मैंने उसका यार ऑब्जर्व अ, पेपर में जो निकला था उसका कन्क्लूजन सुना है यार, इतना मेरे पास टाइम रहता नहीं।
आपने आपने सिर्फ़ फेसबुक पर मूर्खों के पोस्ट पढ़े हैं। और वही आप रिपीट कर रहे हैं।
अच्छा आप हाँ, तो आप बताइए फिर।
हम उसमें सैलरी से रिलेटेड वो है नहीं, पहले आप शब्द पर ध्यान दिए शिक्षा नीति।
हाँ।
वहाँ सैलरी नीति नहीं है कि वहाँ पर सैलरी की बात हो रही है, उसमें तो सैलरी की कहीं बात ही नहीं हुई है, पूरे 108 पेज में।
अच्छा, हाँ, फिर आगे बताइए साहब।
जब उसका ड्राफ्ट आया था, साढ़े 800 पेज का, आपने उसका देखा भी नहीं होगा ड्राफ्ट, हमने साढ़े 800 पेज पढ़ा है।
हाँ। हाँ। नहीं भैया हमारे पास इतना टाइम नहीं रहता ज़्यादा। हाँ, बताइए।
आपके पास नहीं होगा, इसीलिए तो आप जो है मूर्खों के पोस्ट पढ़ कर के बात कर रहे हैं। ये शिक्षा नीति है और सैलरी नीति अलग होती है, आप शब्दों से ही समझ आइए शिक्षा नीति है तो शिक्षा व्यवस्था पर लिखा जाएगा ना।
हाँ, बताइए। हाँ, सही बात है।
आप पढ़े-लिखे व्यक्ति हैं ना? तो फिर मूर्खों के पोस्ट पढ़ कर के उसको कहाँ से आप ले आ रहे हैं कि इसमें सैलरी की बात की गई है।
अन अरे भाई आप जो अ, आप जो कह रहे थे ना कि मैं ये फ़ोन कीजिए मुझे उसका कन्क्लूजन मुझे बताइए। मैं आपकी इतनी स लंबी-चौड़ी बात सुनना नहीं चाहता हूँ। इतना सुनना होता हाँ।
कन्क्लूजन ये है कन्क्लूजन ये है कि आप एक फ्रस्ट्रेटेड इंसान हैं, आपसे बात करना बेकार है।